तो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? तो आज हम खेलने जा रहे हैं एक ऐसा गेम जिस गेम के अंदर हमें अलग अलग सिचुएशन में बहुत सारे पुल बनाने हैं। और सबसे पहला सिचुएशन में हमें एक बहुत ही सिंपल सा पुल बनाना है और इस पुल को बनाने के बाद हमें इस टैक्सी को जो है पुल के दूसरे साइड में क्रॉस कराना है। तो चलिए सबसे पहले हमें दो रोड बनाना होगा, एक छोटे छोटे से, और इस रोड को मजबूत करने के लिए ऊपर से बेस बनाना होगा, जिसकी वजह से रोड और ज़्यादा मजबूत लगे और गिरने का चांस बहुत ही कम हो जाए। तो मैंने एक पुल बना के रेडी कर दिया है और ये पुल बहुत ज़्यादा मजबूत लग रहा है शायद। तो सबसे पहले टैक्सी को जो है पुल के दूसरे साइड में क्रॉस कराते हैं, जिसकी वजह से हमें पता चल सके कि ये पुल मजबूत है कि नहीं है। तो हमारा पुल बन के रेडी हो चुका है, पुल बहुत ज़्यादा मजबूत लग रहा है, जिसकी वजह से टैक्सी दूसरे साइड में क्रॉस हो गया है। तो गाइस दूसरा सिचुएशन आ चुका है और इसके अंदर जो है हमें एक फायर ब्रिगेड की ट्रक को जो है पुल की दूसरे साइड में क्रॉस कराना है। और जैसे कि आप लोग ट्रक को देख पा रहे हो कितना ज़्यादा भारी होता है, जिसके वजह से इसमें हमें और ज़्यादा मजबूती से पुल को बनाना होगा, जिसके वजह से ट्रक जो है आसानी से दूसरे साइड में क्रॉस कर सके। तो सबसे पहले हम रोड बना देंगे। रोड बनाने के बाद जो है इस रोड को जो है और ज़्यादा मजबूत करने के लिए ऊपर से बेस बनाएंगे। ऊपर से सबसे पहले बेस बनाएंगे। बेस बनाने के बाद जो है हम इस ट्रक को जो है दूसरे साइड में क्रॉस कराएंगे, क्योंकि ट्रक बहुत ज़्यादा भारी होता है, जिसके लिए जो है हमें पुल बहुत ज़्यादा मजबूत होना चाहिए। अब पुल बन के रेडी हो चुका है। चलिए देखते हैं कि पुल मजबूत बना है कि नहीं बना है। जैसा कि पुल बहुत ज़्यादा मजबूत दिखाई दे रहा है और ट्रक बहुत ही आसानी से दूसरे साइड में क्रॉस हो गया है। दो पुल तो हमने बना लिया, वो सच में बहुत ज़्यादा मजबूत पुल थे। और ये तीसरा पुल है और इस पुल के अंदर जो है हमें एक पुलिस की गाड़ी को जो है रोड के दूसरे साइड में क्रॉस कराना है। और इस बार तो मैं बिल्कुल ही रिस्क नहीं ले सकता, क्योंकि जो है इस बार पुलिस की गाड़ी है। अगर थोड़ा बहुत भी गाड़ी डगमगाती है तो पुलिस वाले तुरंत मुझे जेल में डाल देंगे और ये सवाल तो ज़रूर पूछेंगे कि तुमने लग रहा है मटेरियल कम डाला था और घूस खाए हो, जिसके वजह से पुल इतना ज़्यादा कमज़ोर बना है। और जैसे कि हमारा पुल बन के रेडी हो चुका है, ये पुल सच में बहुत ज़्यादा सिंपल था, इसीलिए मैंने बहुत ही आसानी से बना लिया है। तो चलिए पुलिस की गाड़ी को जो है पुल के दूसरे साइड में क्रॉस कराते हैं और देखते हैं हमारा पुल मजबूत है कि नहीं है। तो पुलिस की गाड़ी जो है पुल के ऊपर दौड़ने लगी है। पुल बहुत ज़्यादा मजबूत है, इसलिए आसानी से क्रॉस कर दिया। भाई ये सिचुएशन थोड़ा बहुत हार्ड लग रहा है, क्योंकि आप लोग देख पा रहे हो कि इस साइड में थोड़ा ऊंचाई है और ये साइड थोड़ा लो है, मतलब थोड़ा नीचे है। इसके अंदर हमें एक छोटा सा वैन को जो है पुल के दूसरे साइड में क्रॉस कराना है। तो चलिए सबसे पहले हम ऊपर से बेस बना लेते हैं, जिसके वजह से हमारा वैन जो है बहुत ही आसानी से क्रॉस कर सके। तो सबसे पहले हम रोड बना देंगे। रोड बनाते हैं। रोड बनाने के बाद जो है इसको मैं बेस दे देता हूँ। बेस देने के बाद जो है यहाँ से थोड़ा ढलान है, इसकी वजह से रोड को थोड़ा डाउन करूँगा। डाउन करने के बाद जो है मैं रोड लेके इस पर इसको अटैच कर दूँगा। अब मुझे इस साइड वाले को बेस मजबूत करना है।
तो मैंने इसका बेस बहुत अच्छे से मजबूत कर दिया है। अब मुझे लग रहा है कि पुल बहुत ज़्यादा मजबूत है। तो चलिए मैं अपने वैन को जो है, छोटी सी वैन को जो है इस पुल के ऊपर दौड़ाने के लिए तैयार हूँ और देखते हैं पुल मजबूत है कि नहीं है। तो मेरा पुल वैन तैयार हो चुका है। सच में पुल बहुत ज़्यादा मजबूत है या नहीं? नहीं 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 नहीं, ये वैन जो है अंदर घुस चुका है पुल के अंदर और पूरा का पूरा ये पुल ख़राब हो चुका है, टूट गया है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर था। मुझे तो ऐसा लग रहा था कि ये पुल बहुत ज़्यादा मजबूत है, लेकिन कोई बात नहीं, दोबारा ट्राई करते हैं। मैंने दोबारा इसको जो है रिक्रिएट कर दिया है, वहीं पे आ गया है और ये वाला पोर्शन जो है कमज़ोर था, तो मैं इसको जो है और ज़्यादा मजबूती देने के लिए जो है इसके ऊपर मैं और ज़्यादा थोड़ा लकड़ी लगा दूंगा, जिसकी वजह से ये और ज़्यादा मजबूत हो जाए और वैन आसानी से जा सके, क्योंकि इसके ऊपर आके अचानक से गिरा था ना, जिसके वजह से ऐसा हुआ। अब थोड़ा बहुत डर कम लग रहा है। ओ शट, नहीं नहीं नहीं, मुझे ये डाउन कुछ ज़्यादा ही लग रहा है। यहाँ पर ढलान जो है ना बहुत ज़्यादा होने की वजह से ऐसा हो रहा है। सबसे पहले ये दोनों को हटा दूंगा। हटाने के बाद जो है इसको ऐसे और ऐसे, एक मिनट एक मिनट, रोड से करना पड़ेगा, मैं लकड़ी से बना रहा हूँ पागलों की तरह। अब ठीक लग रहा है। अब मैं इसका बेस बना दूंगा, जिसकी वजह से मेरा पुल और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। यार मैं लकड़ी को रोड में यूज़ कर रहा हूँ, रोड को लकड़ी में, तो ये लकड़ी का यूज़ करूँगा यहाँ पे। देन अब मेरा वैन जाने के लिए रेडी हो चुका, क्योंकि ये पुल बहुत ज़्यादा मजबूत अब लग रहा है। ओ ओ शट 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 यार, फिर से चला गया, फिर से टूट गया। एक मिनट एक मिनट, देन जस्ट अ टाइम। यार रोड लकड़ी यहाँ पे यूज़ करना है, लकड़ी यूज़ करना है यार, लकड़ी, यस यस यस, लकड़ी। या अब मुझे पुल मजबूत लग रहा है। ठीक है ठीक है, अब मैं रेडी हो चुका हूँ, गाड़ी जाने के लिए तैयार है। नहीं नहीं यार, फिर से टूट गया, फिर से टूट गया। सबसे पहले मैं सभी को हटा दिया, ऊपर में था, और हटाने के बाद मैं पुराने वाले स्टाइल को यूज़ करूँगा जो मैंने आगे के दो में किया था। अब मेरा पुल मजबूत लग रहा है, मैं अपनी गाड़ी को दौड़ाने के लिए तैयार हूँ। यस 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 यस, अब चला गया। तो गाइज इस सिचुएशन के अंदर एक जंपिंग टाइप का ट्रैक बनाना है, जिसकी वजह से जो गाड़ी आए वो तुरंत एकदम जंप करे और इस साइड में पहुंच जाए। तो चलिए बिल्डअप करते हैं, रोड को बनाते हैं। सबसे पहले हमें थोड़ा सा ऊंचा होना चाहिए ताकि ये गाड़ी जो है उड़ सके ऊपर, मतलब ऊपर जाके जंप कर सके। फिर उसके बाद से हम बनाएंगे इसके लिए बेस की, ताकि ये बेस बहुत ही अच्छे से मजबूत रहे कि गिरने का डर ना बना रहे। एंड जैसे कि मुझे लग रहा है कि बहुत ही अच्छे से हो चुका है, और मैं एक बार इस गाड़ी को रन करके देखता हूँ कि जंप करके दूसरे साइड में पहुँच पाता है कि नहीं पाता है।
ओ शेट यार, ओ शेट शेट यार, क्या हो गया, गिर गया बहुत ही बुरी तरीके से। मुझे इसके बेस को और ज़्यादा मजबूत करना होगा ताकि ये गिरने का डर ना रहे। थोड़ा सा और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा ना तो ये गिरेगा नहीं। जब गिरेगा नहीं तो एकदम तगड़े अच्छे से खड़ा रहेगा। बहुत ही अच्छे से चारों तरफ से एकदम सेफ्टी से लगा देता हूँ ताकि बिल्कुल ही ना गिरे। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि पूरी तरीके से इसका बेस जो है एकदम स्ट्रांग हो गया, एकदम मजबूत हो गया है और हमारा गाड़ी जो है एकदम सटाक से उड़ जाएगा। तो आया आया आया, ये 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 जंप जंप, ओ शट यार फिर से टूट गया। शट शट यार, इतना मेहनत किया था मैंने, मतलब इतना ज़्यादा दिमाग लगाने के बाद भी गाड़ी जो है ना थोड़ा भारी है। इसके चक्के तो आप लोग देख ही पा रहे हो कितना ज़्यादा भारी है, थोड़ा और ज़्यादा मजबूत बनाना पड़ेगा। यहाँ का तो एरिया टूट गया, कोई बात नहीं, ब्लास्ट करता हूँ और दोबारा से बनाता हूँ। ऐसे एक मिनट, रोड से बनाना है ना, थोड़ा सा ऊपर, थोड़ा सा और ऊपर एंड थोड़ा सा और ऊपर, यहाँ तक रहेगा। देन उसके बाद से मुझे ये लगाना है और नीचे कर दिया। अब मुझे लगता है ये पुल रेडी हो चुका है और अपनी गाड़ी को जंप करने के लिए मैं तैयार हो गया हूँ। तो थ्री टू वन स्टार्ट जंप। ये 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 जंप कर दे, जंप कर दे, जंप कर दे। ओ यस यार, यस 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 यस, बहुत ही मज़ेदार था। तो गाइज इस सिचुएशन में ऐसा लग रहा है कि मुझे ऐसा पुल बनाना है जिस पुल की मदद से गाड़ी भी चली जाए और उसके नीचे से है बड़े-बड़े शिप भी चली जाए। तो समझ गया मैं, तो मैं यहाँ पे पुल को थोड़ा कर्व शेप में बनाऊंगा जिसकी वजह से आसानी से सारी गाड़ी चली जाए। जैसा कि नीचे रेड शिप दिख रहा है, मुझे इतना ऊंचे पुल बनाना है कि जिसकी वजह से पुल से जो है ये शिप ना टकराए, बहुत ही आसानी से जो है चला जाए। ये तो लेवल बहुत ज़्यादा आसान लग रहा है, बस मुझे जो है मेटल वाली रस्सी से जो है इस पुल को और मजबूती दे देना है जिसकी वजह से पुल जो है बिल्कुल ही ना टूटे, एकदम मजबूती से खड़ी रहे। और फाइनली हमारा पुल बन के रेडी हो चुका है। मैं अपने कार को दौड़ाने के लिए तैयार हो गया हूँ। तो थ्री टू वन, हमारा शिप भी नीचे से जा रहा है और कार भी जाने के लिए तैयार हो चुका है और कार भी धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। बहुत ही आराम आराम से पुल आगे बढ़ रहा है कार, और पुल हमारा बहुत मजबूत बना है और फाइनली हमारा कार भी पहुँच चुका है। तो गाइस जैसे कि देख पा रहे हैं ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लग रहा है क्योंकि मुझे इसमें एक ऐसा पुल बनाना है जिसकी मदद से हमारी ये वैन जो है आराम से चला जाए और ये थोड़ा सा डाउन साइड में है इस साइड में, और हमारा जो वैन है वो थोड़ा ऊंचाई पे है। मुझे ऐसा पुल बनाना है कि बहुत ही आराम से फिसलते हुए चला जाए और ये पुल बहुत ज़्यादा मजबूत भी होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं एक ट्रैक बनाऊँगा जिसकी वजह से मदद से ये बहुत ही ओके ठीक है, यहाँ तक तो चलेगा और ये सिंपल से आ जाएगा। मुझे ये ज़्यादा ही लग रहा है, कोई बात नहीं। और नेक्स्ट इसके बेस को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए मैं नीचे से जो है लकड़ियाँ लगा देता हूँ जिसकी वजह से ये टूटे ना पुल और ये पुल एकदम मजबूती से खड़ी रहे।
और फाइनली मुझे लग रहा है कि रेडी हो चुका है। मुझे एक मेटल वाले रस्सी से जो है इस पुल को मजबूती देना चाहिए और हमारा पुल अब बन के रेडी हो चुका है। तो मैं अपनी गाड़ी को दौड़ाने के लिए तैयार हो गया। एक छोटा सा वैन को जाने के लिए थ्री टू वन हमारा वैन तैयार हो गया भागने के लिए। थोड़ा सा पुल, ओ शट यार, शट शट यार, पुल तो बहुत बुरी तरीके से टूट गया और वैन जो है पानी में डूब चुका है। कोई बात नहीं, दोबारा ट्राई करते हैं। तो इसमें कुछ तो कमी लग रही है। तो सबसे पहले मुझे इधर मजबूती देने, ओ यार मेटल रस्सी से नहीं, इससे मजबूती देने के लिए जो है मुझे इसको और ज़्यादा मजबूत करना होगा ताकि ये भी ना टूटे। अब ये रेडी हो चुका है ऐसा मुझे तो लग रहा है। और इसको ऊपर से भी मैं दे देता हूँ जिसकी वजह से ये और ज़्यादा मजबूत हो जाए पुल। और शायद मेरा पैसे ख़त्म हो चुका है तो मेरा इतना ही पुल हो सकता है। तो कोई बात नहीं, स्टार्ट करके देखते हैं। और बहुत ही, ओ शट यार, फिर से टूट गया, शट शट शट, फिर से टूट गया। इस बार भी बहुत ही बुरी तरीके से टूट गया। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कहाँ पे कमी आ रही है जिसकी वजह से मेरा पुल टूट जा रहा है। मैंने दोबारा से सभी को हटा दिया है और मुझे इस पुल को इस तरीके से बनाना है ताकि ये पुल जो है चारों तरफ से बहुत ज़्यादा मजबूत रहे और किसी भी तरीके से गिरने का कोई भी चांस ना रहे। तो सबसे पहले मैं एक रोड बनाता हूँ। रोड ऐसे सीधा जाएगा और यहाँ पे आने के बाद जो है दो थोड़ा सा जो है डाउन हो जाएगा ताकि ज़्यादा डाउन नहीं रहेगा, जिसकी वजह से मजबूत ज़्यादा रहेगा पुल। और इसके बाद से जो है मैं लकड़ी लगाने के बाद इसको मजबूत कर दूंगा सबसे पहले। और मेरे पास इसमें अनलिमिटेड रुपए है तो इसलिए मैं कितना भी पैसे को यूज़ कर सकता हूँ इस पुल को बनाने के लिए। और यहाँ पे मजबूती दे दूँगा और थोड़ा सा और इस साइड को मजबूत कर देता हूँ। मजबूत करने के बाद जो है ये और ज़्यादा गिरने का डर नहीं रहेगा। एक मिनट बैक, देन अब थोड़ा पुल मजबूत लग रहा है। एक बार दौड़ा के देखता हूँ कि हमारा वैन आराम से जा पा रहा है कि नहीं जा पा रहा है। और बहुत ज़्यादा पुल हमारा मजबूत होने की वजह से बहुत ही आसानी से चला गया है, लेकिन एंड में पुल टूट गया था। तभी भी हमारा वैन बहुत ही आराम से चला गया। भाई साहब मज़ा आ गया, मेरा तो धड़कन एक सेकंड के लिए रुक गया था। तो गाइस ये नेक्स्ट टास्क है, इसके अंदर हमें एक एम्बुलेंस को जो है दूसरे साइड में पहुंचाना है। और एक बहुत ही खतरनाक टास्क है क्योंकि इसमें तो हम बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि एम्बुलेंस अगर नदी के अंदर गिरता है तो किसी की जान भी जा सकती है, क्योंकि ये गाड़ी ऐसे ही खतरों वाली गाड़ी होती है। तो सबसे पहले मैं एक बहुत ही सीधा सा रोड बना दूंगा और रोड बनाने के बाद मैं इसको बेस देने के लिए दो पॉइंट मुझे दिए गए। तो सबसे पहले मैं लंबी लंबी लकड़ी लगा दूंगा और इसको बेस के लिए यहाँ पर कर दूंगा। करने के बाद जो है अब मेरे पास छब्बीस सौ रुपये मैंने यूज़ कर लिया है, तीन हज़ार सात सौ रुपये हैं। सबसे पहले मैं इस गाड़ी को एक बार चला के देखता हूँ, क्या पता मेरे कमी पैसे में ये पुल को बहुत ही अच्छे से रेडी कर दूँ। तो हमारा एम्बुलेंस रेडी हो गया है जाने के लिए बहुत ही आराम से। ओ शट यार, शट यार, नहीं नहीं नहीं, एम्बुलेंस गया पानी के अंदर। ओ शट यार, कोई बात नहीं, दोबारा ट्राई कर। सबसे पहले मैं इसके बेस को ऐसे करूँगा और सेम इसके बेस को भी मैं ऐसे करूँगा, देन इसके बेस को ऐसे करके इसमें अटैच कर दूंगा।
एक मिनट, नहीं, अब ठीक लग रहा है। अब मैं, मेरा पुल एकदम आराम से रेडी हो चुका है, मजबूत भी लग रहा है, गिरने का चांस नहीं है। और मैंने बत्तीस सौ में पुल बना लिया, बहुत ज़्यादा मजबूत लग रहा है। अब बहुत ही आसानी से मेरा एम्बुलेंस पहुंच गया है। ये यार मैंने कर दिया, यस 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 यस, बहुत ही आसान था।